फ्रेंड्स Whatsapp के कुछ न्यू update आ चुके हैं और साथ में Whatsapp के कुछ न्यू फीचर भी आपको देखने को मिलने वाले हैं। और सबसे बेहतरीन, सबसे ज़बरदस्त जो इसमें फीचर आने वाला है, जो update आया है, वो है कि Whatsapp पे अब आप अपने मैसेज को जब भी किसी को करते हो उसको एडिट कर पाएंगे। अभी तक Whatsapp पे ये फीचर हमें नहीं मिला था, पर अब आने वाले कुछ टाइम पे ये update आपको बहुत ही जल्द मिलने वाला है। आप किसी भी मैसेज को जब आप किसी को करते हो मैसेज, तो वहाँ पे उसे एडिट नहीं कर पाते। एक बार जो कर लिया उसे आपने कर लिया, उसके बाद उसे आप डिलीट कर पाते हैं, पर उस मैसेज को, उस टेक्स्ट मैसेज को आप एडिट नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे ही कुछ बहुत इंटरेस्टिंग से update आए हैं Whatsapp पे, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। सबसे पहले फ्रेंड्स बात करते हैं Whatsapp के न्यू update के बारे में, न्यू फीचर के बारे में जो आपको मिलने वाले। तो सबसे पहले update जो है एज यूजुअल आपको स्क्रीन यहाँ पे शो होगी, WhatsApp is working on a status reply indicator. जब भी आप अपने Whatsapp पे स्टेटस लगाएंगे तो अब आपको एक फीचर मिलेगा जो आपके किसी को भी जो आपका स्टेटस देखेगा या फिर आपको जो एक इंडिकेटर यहाँ पे आप देखोगे कुछ आ, तीन टाइप के डॉट आपको देखने को मिलेंगे, तो ऐसे इंडिकेटर आपको देखने को मिलेंगे। तो ये update भी आपको बहुत ही जल्दी Whatsapp पे देखने को मिल जाएगा। तो पहला update तो फ्रेंड्स ये है स्टेटस को लेके, बहुत ही जल्दी जो है आपको देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं फ्रेंड्स Whatsapp से जो है स्टेटस से रिलेटेड ये है कि जब भी Whatsapp पे आप स्टेटस लगाएंगे तो वहाँ पे अब आप किसी को भी शाउट आउट दे सकते हैं। अभी तक ये जो ऑप्शन था Whatsapp पे नहीं था शाउट आउट का। आपने देखा होगा यूट्यूब पे बहुत सारे जो वीडियोस देखते हैं वहाँ पे बड़े-बड़े क्रिएटर जो है शाउट आउट देते हैं अपने सब्सक्राइबर को। तो अब ऐसे ही शाउट आउट अब जो है Whatsapp पे भी दे पाएंगे जो सबसे पहले आपका जो स्टेटस देखता है। स्क्रीनशॉट के थ्रू आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि यहाँ पे न्यू update, फ्यूचर update में आपको ये भी जो है बहुत ही जल्दी देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स ये कुछ update है। अब बात करते हैं दूसरे update के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे ज़्यादा जिसके बारे में बात हो रही है वो कि Whatsapp पे अब जो है आपको एडिट बटन देखने को मिलेगा। तो WhatsApp is working on edit text message. तो होगा क्या यहाँ पे, अगर आपको स्क्रीनशॉट दिखाना चाहूँगा तो इन्फो कॉपी एंड एडिट, यहाँ पे जब भी आप किसी को मैसेज करेंगे अपने किसी भी फ्रेंड को, तो वहाँ पे इससे पहले आप उसे एडिट नहीं कर पाते थे। जो एक बार आपने टेक्स्ट मैसेज कर दिया तो उसको या तो आपको डिलीट करना पड़ता था या फिर दोबारा टाइप करना पड़ता था, पर अब ऐसा नहीं होगा। इस update के बाद आप अपने मैसेज को, टेक्स्ट मैसेज को एडिट कर पाएंगे। तो ये अभी update जो है डेवलपिंग मोड में बहुत ही जल्दी जो है आपको ये रोल आउट कर लिया जाएगा आपके लिए, यूज़र के लिए। तो ये एक बहुत ही अच्छा जो है पर्सनली मुझे काफ़ी अच्छा लगा ये वाला update. आप कमेंट्स करके बताना कि आपको अच्छा लगा कि नहीं लगा। तो ये update है। इसके बाद एक लास्ट update की अगर बात करूं तो फ्रेंड्स Whatsapp में आपको अभी जो एक देखने को मिलेगा update के Whatsapp पे अब आपको जो एक आंडू बटन है वो भी देखने को मिलेगा। आपने देखा होगा कंप्यूटर में, लैपटॉप में जब भी हम यहाँ पे एक हमें ऑप्शन मिलता है आंडू करने का, तो अब यही ऑप्शन आपको Whatsapp पे भी मिलेगा। अगर आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँ फ्रेंड्स, तो WhatsApp is working on a ability of undo message delegation for a future update of the app. तो ये भी update आपको बहुत ही जल्दी मिलेगा। स्क्रीनशॉट पे आप देख सकते हो, यहाँ पे नीचे आपको दिख रहा होगा अंडू और साइड में आपको जो है यहाँ पे मैसेज मैसेज का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, मैसेज यहाँ पे डेलीगेशन का डेलीगेशन का ऑप्शन। तो ये कुछ update हैं जो Whatsapp की तरफ से रोल आउट कर दिए जाएंगे, पर कुछ ही टाइम में, क्योंकि अभी ये जो है डेवलपिंग मोड में है तो बहुत जल्दी ये रोल आउट हो जाएंगे। तो कौन सा update आपको सबसे बेस्ट लगा ज़रूर कमेंट्स करके बताना। और साथ में फ्रेंड्स अगर आपका कोई क्वेश्चन है Whatsapp last seen, Whatsapp online से रिलेटेड, आप ज़रूर कमेंट्स करके बताना। यहाँ पे एक चीज़ आपको और बता दूँ कि Whatsapp ने अभी यहाँ पे या फिर Whatsapp जो डब्ल्यू ए बेटा इन्फो है, उन्होंने अपने Twitter हैंडल से एक ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने स्पेशली बताया था कि जो Whatsapp जो ऑनलाइन है या फिर Whatsapp जो लास्ट सीन है उसमें एक प्राइवेसी update किया है। तो अगर आपको ये भी जानना है तो कमेंट्स करके ज़रूर बताना। नेक्स्ट वीडियो डेडिकेटेड इसी के लिए होगी। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो बिल्कुल लाइक कर देना है। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन के लिए, ताकि आपको टैक्स से रिलेटेड जितने भी वीडियोस के नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल सके।